हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे हो। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं दीपावली के लिए बना रही हूँ कुछ खूबसूरत से तोरण, जो कि मैंने बनाए हैं घर के ही सामान से। तो देखिए कितने महँगे महँगे आइटम हम घर पे भी बना सकते हैं अगर हम थोड़ी सी मेहनत कर लें तो। तो देखिए इसमें ज़्यादा खर्च तो मैंने कुछ भी किया नहीं है, मैंने बस थोड़े से बीट्स ख़रीदे हैं और कुछ ये मेरे पास पॉमकॉम रखे थे जो कि मैंने अभी अपनी लास्ट वीडियो में यूज़ किए थे। और ये मैंने थोड़े से स्ट्रॉ लिए हैं जो कि मैंने जूस वाले के पास से ले आई थी। तो इस तरह से हमें क्या करना है, इन स्ट्रॉ को हमें कट कर लेना है।
और ये सब करने के बाद मैंने लिया है ये बारीक वाला गोटा पट्टी। ये भी मैं पचास रुपये का कुछ लेकर के आई थी और ये बहुत सारा है, ये समझ लीजिए कि लगभग ये पचास ग्राम और काफ़ी सारा उस पर चढ़ा हुआ था। तो उसी को मैं इसमें यूज कर रही हूँ। तो देखिए मैंने एक नीडल ली है और नीडल में मैंने इसको डाल लिया है। और मैंने क्या किया, सबसे पहले तो मैंने ये एक वेल लगाई है और वेल के ऊपर मैं ये थोड़े से बीड्स पहना दूँगी और इस तरह से मैं इस लड़ी को तैयार करूँगी। बीच में मैं एक ये स्ट्रॉ डालूँगी और एक पॉम पॉम लगा दूँगी और ऐसे ही हमें इनको करते जाना है। नीचे बस हमें वेल लगानी है और बीच में हमें इसको रिपीट करते रहना है, पॉम कॉम स्ट्रॉ और तीन तीन करके मैं ये मोती लगा रही हूँ। साइड में दो बड़े और बीच में तीन छोटे छोटे मैं ये बीट इसमें डाल रही हूँ। इस तरह से हम ये कुछ लड़ियाँ बना लेंगे। बाकी हमें इसमें और भी चीज़ें अगर आपके पास हैं तो आप उनको ऐड कर लीजिएगा। मेरे पास तो क्योंकि फ़िलहाल और कुछ नहीं था तो मैंने यही डाला है। तो इस तरह से हमारी एक लड़ी तैयार हो गई है। ये लड़ियाँ भी हमें छोटी बड़ी करके बनानी है। बीच में हमें छोटी और दोनों साइड को हमें बड़े करते हुए जाना है। तो देखिए मेरी ये लड़ियाँ तैयार हो गई हैं। अब मैंने ली है ये लेस। लेस काफ़ी टाइम से मैंने इसको यूज़ किया है और रखी हुई थी मेरे पास, मैंने कुछ वीडियो में यूज भी किया है। तो देखिए इसी को हम कट कर लेंगे। आपके पास जिस भी तरह की लेस रखी है या आप ख़रीद के लाना चाहते हैं तो आप ख़रीद सकते हैं। ये ज़्यादा इसमें यूज नहीं होती, लगभग आधा मीटर या आपके जैसे भी आपकी विंडो डोर है तो उसके माप के अनुसार हम आप इसको रखिएगा। तो इस तरह से मैंने ये लेस ली है और लेस को मैंने ऐसे रख दिया है। फ्रेंड दोनों साइड में मैंने इस पर ये डब्बे रखे हैं ताकि जो फ़ैन चल रहा था उसकी वजह से ये उड़ रही थी बार बार, इसलिए मैंने दोनों साइडों में ये डब्बे को रख लिया है। तो देखिए अब मैंने इन पे मार्किंग कर ली है कि मुझे कहाँ कहाँ लड़ी को लगाना है। ये मार्किंग इसलिए कर रही हूँ ताकि जो भी मैं लड़ियाँ लगा रही हूँ ये दूर दूर या पास पास ना हो जाए, सभी बराबर दूरी पर लगे, इसलिए मैंने ये मार्किंग कर ली है।
आप जितनी चाहे लड़ियाँ इसमें लगा सकते हैं। मैंने तो इसमें कुल सोलह लड़ी लगाई हैं। तो देखिए मैं एक साइड से लेकर के आ रही हूँ। मैं सबसे पहले बड़ी और फिर उसके बाद छोटी छोटी करते जाऊँगी। तो देखिए मैंने एक एक कॉम पॉम कॉम का अंतर इनमें रखा है। तो बीच में आके दो बराबर रखनी है हमें। यहाँ पर एक पॉम कॉम की बस दो लड़ी मैंने रखी है। अब इधर से इसी को हम दूसरी साइड में लगाएँगे। इस बार हमें पहले छोटे लगाना है और फिर बड़े को लगाते चले जाना है। तो इस तरह से हमने ये सारी लड़ियाँ लगा ली हैं। तो देखिए लड़ियाँ लगाने के बाद मैं लेस के ऊपर से ये थोड़ा सा और कपड़ा लगा रही हूँ, ताकि जो भी मैंने ये लड़ियाँ लगाई हैं ये बाहर ना निकले और लेस में भी थोड़ा सा वेट आ जाए। तो इस तरह से मैंने लगा दिया है और नीचे मैं ये मिरर लगा रही हूँ। मिरर हमें दो लगाने हैं, एक ऊपर एक नीचे करके, ताकि दोनों साइड से ये बराबर दिखे। तो इस तरह से मिरर भी लगा लिए हैं। अब ये लेस है, इसका हम एक बॉर्डर और बना लेंगे ताकि इसकी चौड़ाई भी बढ़ जाए और ये थोड़ा सा अच्छा भी दिखे, क्योंकि इसमें बॉर्डर लग जाएगा तो ये लेस और अच्छी दिखेगी। तो देखिए मैंने बॉर्डर लगा लिया है और ये कितनी अच्छी दिख रही है। तो फ्रेंड इस तरह से मैंने इसका तैयार कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, इसको हैंग करने के लिए हम हैंगर भी लगा लेंगे। तो उसके लिए मैंने ये वही गोटा पट्टी का एक छोटा सा टुकड़ा लिया है और इसको मैं कुछ इस तरह से मोड़ के रख दूँगी और किनारे पे ये थोड़े सा कार्डबोर्ड मैं स्टिक कर दूँगी, ताकि इससे मैं फ्रेंड कार्डबोर्ड इसलिए स्टिक कर रही हूँ क्योंकि इससे किनारे थोड़े स्ट्रॉन्ग हो जाएँगे। जैसे ही हम वॉल पर, डोर विंडो पर जहाँ भी लगाएँगे तो ये बहुत ही अच्छे से लगेंगे। इसलिए मैंने इनको थोड़ा सा हार्ड बनाने के लिए कार्डबोर्ड के छोटे टुकड़े लगाए हैं। तो देखिए हमारी ये तोरण तैयार हो गई और कितनी खूबसूरत लग रही है। अगर हम मार्केट में लेने जाते हैं तो ये काफ़ी कॉस्टली मिलते हैं और क्योंकि त्योहारों पे ये अच्छे लगते हैं तो इसलिए हम घर पे ही इनको बना लेंगे और अपने घर को सजाएंगे। तो इसी तरह से फ्रेंड ये कंप्लीट हो गई। अब हम सेकंड वाली बना लेंगे। ये भी मैं एक तोरण बना रही हूँ, आप इसे बंदरवाल या वो विंडो हैंगिंग भी बोल सकते हैं। तो देखिए इसके लिए मैंने इस कार्डबोर्ड के छोटे-छोटे से कुछ कट पीस लिए हैं और ये मैंने मेरा दुपट्टा था और दुपट्टे में से ये एम्ब्रॉयडरी वाला पार्ट मैंने निकाल लिया है और इसके मैं कुछ इस तरह से टुकड़े करूँगी और कार्डबोर्ड के ऊपर इस तरह से लगा करके नीडल से मैं इनको सिल दूँगी। तो देखिए कुछ इस तरह से मैं टाँके लगाऊँगी और जहाँ भी किनारे इसकी दिखेंगी इन सबको हम अंदर को मोड़ करके सिलाई कर लेंगे। तो इस तरह से ये जो हमने कार्डबोर्ड बनाया है ये पूरी तरह से कवर हो जाएगा और इस कपड़े के भी सारे एजेस ढक जाएंगे। तो देखिए ये एक हमारा पीस तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हम इन सारे पीस को बना लेंगे। तो देखिए दुपट्टे की ये मैं किनारे वाला पोर्शन उतार लूँगी इसमें, क्योंकि मिरर लग रहे थे और एम्ब्रॉयडरी काफ़ी हो रही थी। तो इस तरह से हम पुराने कपड़े को यूज करके ये कितना प्यारा सा बंदरवाल बनाने वाले हैं कि आप देख करके खुद ही खुश हो जाएंगे।
तो इस तरह से मैंने कार्डबोर्ड के सारे कट पीस को तैयार कर लिया है। और फ्रेंड, ये मेरे पास, आप इनको चूड़ी से भी बना सकते हैं। ये मेरे पास पहले से ही बनी रखी थी। मैंने लास्ट दीपावली पर कुछ डेकोरेशन बनाई थी तो मैंने उसमें से अब इनको उतार लिया है। तो इस तरह से मैंने इन्हीं को यूज़ किया है। आप चाहे तो अगर अपने घर में पुरानी रखी हुई चूड़ियों से इस और ऊन लपेट करके आप इस तरह से बना सकते हैं। फ्रेंड देखिए, मैंने छोटी छोटी कुछ शीशी टाइप की ली है। आप चाहे तो दवाई की शीशी ले सकते हैं। ये मेरे पास एक गिलास टाइप के रखे हुए थे। ये जो बच्चों के दूध वाले पाउडर के बॉक्स आते हैं, उनमें आते हैं। तो मैंने ये रख लिए थे जब मेरा बेबी ये पाउडर वाला दूध पीता था। तो इस तरह से ये हमने कबाड़ को इसमें यूज़ किया है और मैंने ये दो तरह की ऊन ली है जो कि मेरी कपड़े से और लेस से मैचिंग खाएँगे। तो देखिए मैंने जो ये प्लास्टिक के बॉक्स लिए हैं, इनके ऊपर से मैं फेविकोल लगाऊँगी और उसके ऊपर से मैं इस ऊन को लपेट दूँगी। तो इस तरह से ये जो मैंने बॉक्स लिए थे, ये पूरी तरह से कवर हो जाते हैं। इनकी जगह पर फ्रेंड आप चाहे तो बोतल जो ये कोल्ड ड्रिंक वगैरह की आती है, उसका ऊपर वाले पोर्शन को कट करके भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, दवाई की छोटी छोटी शीशियों को भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, इन सब के ऊपर मैंने अब ये किनारे पे बारीक वाली लेस को लगा लिया है। तो इस तरह से ये रोल भी हमारे तैयार हो गए हैं और कार्डबोर्ड के जो मैंने पीस बनाए थे, उनके भी चारों तरफ़ मैंने ये बारीक वाला गोटा पट्टी लगा लिया है। और फ्रेंड देखिए, अब मैंने ये रोल जो बनाए हैं, इसके ऊपर मैं थोड़े से मिरर लगा दूँगी ताकि इसकी खूबसूरती और इन्हेंस हो जाए। तो मैं इसके दो साइड फ्लावर टाइप का ये बना रही हूँ मिरर से, ताकि ये दोनों साइड में इसलिए लगाऊँगी ताकि जब ये वॉल पर लगेगा और ये घूमेगा तो इसके दोनों साइड सेम ही दिखे। तो इस तरह से मैं इन सब पर ये मैंने पाँच बनाए हैं और पाँचों के ऊपर से मैं ऐसे ही करूँगी। तो देखिए फ्रेंड, इस तरह से हमें सारे रोल को तैयार कर लेना है। सभी के ऊपर हम मिरर लगा लेंगे। मिरर का आप डिज़ाइन कुछ भी बना सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगे। तो इस तरह से मेरे ये सारे रोल तैयार हो जाते हैं और इनको मैंने सुखा भी लिया है। तो देखिए अब इन सबको हम एक जगह करेंगे और अब हम अपनी बंदरवाल को तैयार करेंगे। तो हमें क्या करना है, देखिए फ्रेंड, ये मैंने जो रोल लिए थे इन पे मैंने ये छेद कर लिए हैं। ये मैंने गर्म करके बड़े वाले नीडल को इसमें डाल करके बारीक वाले छेद बनाए हैं। तो फ्रेंड देखिए, अब मैंने ये लेस ली है, ये मेरी साड़ी से उतारी हुई लेस है जो कि बहुत सारी जगह में मैंने यूज कर चुकी हूँ और और भी आगे मैं इसको यूज करूँगी। तो इस तरह से हमने ये लेस ली है और इसके बीच में मैंने रेड कलर की पतली वाली लेस को स्टिक कर दिया है ताकि हमारी जो डेकोरेशन बनाई है उससे ये मैचिंग हो। तो इस तरह से हमने इनको लगा लिया है और अब हम क्या करेंगे, मैंने एक निडल ली है और ये वही बारीक वाली गोटा पट्टी ली है और गोटा पट्टी में मैंने तीन मोती डाल दिए हैं। पहले मैंने बारीक वाला वीट डाला है और उसके ऊपर मोटा और फिर और मोटा, इस तरह से मैं तीन वीट डाल करके इनको तैयार कर लूँगी और फिर मैं इन चूड़ी को डालूँगी और ये अब मैंने ये कार्डबोर्ड इस पर लगा लिया है। तो इस तरह से हमारा ये एक लड़ी इसकी तैयार हो जाती है। और अब हम इसको किनारे पर से लगाना शुरू करेंगे और ये हमने बिल्कुल एक लड़ी तर बनाकर तैयार कर ली है। और अब इसके बीच में हमने जो ये रोल बनाए थे प्लास्टिक के, इनको लगा लेंगे। तो देखिए इसके लिए मैंने अंदर की साइड में एक बारीक वाला मोती डाला है और फिर उसके ऊपर से मैं सुई को निकाल करके उसके ऊपर मैं ये गोटा पट्टी का एक फ्लावर लगा रही हूँ और उसके ऊपर मैं थोड़े से ही बीड्स को पहना दूँगी, यानी कि एक माला टाइप की मैं बना लूँगी। तो इस तरह से ये एक पूरी लड़ी तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड देखिए इसके बाद हम यहाँ इसको स्टिक कर देंगे। इस तरह से इसी को हम रिपीट करते चले जाएँगे। पहले एक ही कार्डबोर्ड वाली लड़ी को लगाएँगे, फिर ये एक रोल को लगाएँगे, फिर हम कार्डबोर्ड को लगाएँगे। तो इस तरह से हम आगे पीछे करते हुए चले जाएँगे। फ्रेंड ये रोल जो मैंने बनाई है, मैंने दो कलर में लगाए थे, आप चाहे तो इसको एक कलर में भी लगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड ये मैंने लड़ियाँ सारी इसमें स्टिक कर ली हैं और ये कंप्लीट हो गया है। अभी इस पर भी हम हैंगिंग लगा देंगे। तो देखिए हैंगिंग के लिए मैंने इस पर भी वही किया है, पहले गोटा पट्टी लगाई है और फिर इस कार्डबोर्ड को मैंने स्टिक कर दिया है। तो इस तरह से हमारी बंदरवाल तैयार हो गई। फ्रेंड देखिए अगर मार्केट में आप इसको ख़रीदेंगे तो त्योहारों के टाइम पे ये आपको काफ़ी कॉस्टली मिलेंगे और हमने घर के कबाड़ से इनको तैयार किया है। फ्रेंड अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।